दोस्तों, ये जो आप पूरा प्लॉट देख पा रहे हैं, ये टोटल प्लॉट लगभग ढाई से तीन एकड़ है और इसमें बेड बनाया जा चुका है। आज उनतीस मई है और आप देख पा रहे होंगे लगभग सभी खेत मेरा जो तैयार हो गया है। तो जितने भी आप जो बेड देख रहे हैं, एक ही दिन में बनाया गया है। आज का जो मेन मोटिव है वो है बहुत ही कम खर्च में आप कैसे आसानी से अपना बेड बना सकते हैं और जो लेबर कॉस्ट है उसी को कम कर सकते हैं, उसके ऊपर थोड़ा चर्चा करेंगे दोस्तों। तो जैसे कि मैं ये जो सामने में आप देख पा रहे हैं, ये जो बेड है पाँच फीट का चौड़ाई है और ये जो मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं, ये जो बेड है चार फीट की चौड़ाई है। ये दोनों ही बेड मैंने ट्रैक्टर और कल्टीवेटर की मदद से बनाया हूँ और यही बेड में आप दो प्रकार का बेड देख पा रहे होंगे दोस्तों, एक तो फिनिशिंग वाला, एक तो बिना फिनिशिंग वाला। इसमें बेसल डोज और जो गोबर की खाद है वो दिया गया है और हल्का सा जो है मिट्टी इसमें चढ़ाया गया है। चढ़ाने के बाद इसका जो कंडीशन है यही है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे। तो आपको जितना भी ये प्लॉट मैं दिखाया हूँ, ये टोटल जो प्लॉट है सिर्फ जो बेड बनाने का काम है एक ही दिन में ख़त्म हो गया था, ख़त्म हो गया दोस्तों। तो आप सोच पा रहे होंगे कितना लेबर कॉस्ट है वो बच गया है। अगर आपके पास ट्रैक्टर नहीं है तो भी इसी फार्मूला का यूज़ करके आप किसी भी जो भी भाड़े लेते हैं उन्हीं के ऊपर यही फार्मूला उपयोग करेंगे तो आप इसी प्रकार का बेड बना सकते हैं दोस्तों। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे जो ट्रैक्टर का जो पीछे है वो एक्चुअली दो ठो प्लाई और साथ में थोड़ा सा एंगल जो है उसको सपोर्टिंग के लिए मैंने रखा हूँ। देख पा रहे होंगे कैसे फिटिंग है। और ये जो मेरा कल्टीवेटर है जो पीछे तरफ, ये पाँच फुट का है और जो साइड साइड का दोनों है उसको मैं छोड़ के बाकी कैसे फिटिंग किया हुआ आप देख पा रहे होंगे। उसी टाइप का आप जो भी कल्टीवेटर है ट्रैक्टर के साथ जो फिटिंग आता है उसका पीछे मैं ऐसे ऐसे ही फिटिंग करेंगे दोस्तों। और ये जो पीछे आप देख पा रहे होंगे, ये जो बेड है, बेड की जो साइज आप चाहते हैं, एक फीट बेड या दो फीट बेड या जितना भी आप चौड़ा चाहते हैं उसी हिसाब से इसको एडजस्ट करेंगे तो लगभग वही बेड आएगा। तो मैंने इसका जो चौड़ाई है दो फीट रखा हुआ था, तो इसके चलते ये दो फीट ही का बेड बना हुआ है। आप देख पा रहे होंगे जो बेड है दो फीट का पूरा बेड है पूरा। थोड़ा सा फिनिशिंग के बाद आपको पूरा ऐसे ही नज़र आएगा दोस्तों। तो ये ये जो सेटअप है इसको बनवाने के लिए मुझे जो प्लाई है वो लगभग मेरा घर में था तो मुझे उसका कॉस्टिंग नहीं पड़ा। मान लीजिए अगर पड़ता है तो वो आप उसको आप कैलकुलेशन कीजिएगा। और ये जो सपोर्टिंग के लिए जो एंगल दिया गया है दोस्तों, इसका लगभग मुझे तीन सौ रुपये पड़ा जो वेल्डिंग होके। तो सोच पा रहे होंगे लगभग पाँच सौ रुपये से भी बहुत कम खर्च में मैंने इसको जुगाड़ बना लिया हूँ। और आपके दिमाग में एक सवाल आता होगा कि एक ही फिटिंग में जैसे चार फीट की चौड़ाई, पाँच फीट की चौड़ाई आप कैसे ले रहे हैं, तो ये तो आपको सामने में मैं दिखा चुका हूँ दोस्तों, चार फीट और पाँच फीट का चौड़ाई। तो बीच में जो गैप है वो एक्चुअली आप थोड़ा सा उस तरफ कर देंगे जब खींचते समय, तो आपका जो बेड की जो बीच की वाला दूरी है, जैसे baigan के लिए टमाटर हो गया, इसके लिए थोड़ा सा बेड की चौड़ाई ज़्यादा रहता है। और जो करेला हुआ या बरबट्टी हुआ उसके लिए थोड़ा सा चौड़ाई आप चार फीट रखें तो भी चलता है। तो उसी हिसाब से आपको चाहिए तो आपका जो जब खींचते हैं लाइन के लाइन थोड़ा सा आप गैप दे देंगे तो उसी हिसाब से आपका बेड बनेगा। लेकिन आपको थोड़ा सा बीच में जो है थोड़ा सा मिट्टी ज़्यादा रहेगा, जैसे आपको ये दिखाई दे रहा है, तो वो हल्का सा मिट्टी आप जब चढ़ा देंगे, चढ़ाने के बाद ऐसे दिखता है। और जो बीज वाला जो मिट्टी है वो तो आपको मल्चिंग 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 में यूज हो जाएगा। तो ये पूरा कंप्लीट साफ हो जाएगा, जैसे आप सभी को दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, ये पूरा बेड बनाने के बाद पूरा कंप्लीट है। जो टोटल मिट्टी था वो पूरा सब यूज हो गया है। तो आपको कोई दिक्कत या परेशानी नहीं होगी दोस्तों। इसी से आपका पूरा टोटल बेड बनेगा। के ऊपर हम बात करेंगे बाद में, लेकिन आपको जो बेड है उसको दिखाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ कि पूरा फिनिशिंग और जब मल्चिंग आप लगा लेंगे तो आपका जो बेड है इसी टाइप का आपको दिखाई देगा। तो यही फार्मूला आप यूज़ कीजिए और बहुत ही कम खर्च में आप अपना जो बेड है बना सकते हैं। अगर आपके पास ट्रैक्टर नहीं है तो भी यही फार्मूला यूज़ कीजिए और दूसरे का जो ट्रैक्टर और कल्टीवेटर है उसका यूज़ करेंगे तो आपका जो पैसा है बहुत ही बच जाएगा दोस्तों। ये देख पा रहे होंगे पूरा टोटल प्लॉट मैंने इसी फार्मूला में यूज़ किया था। तो अगर कुछ चीज़ की और जानकारी चाहिए तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। थोड़ा सा माफ़ी चाहता हूँ, बहुत लेट मैं आप सभी को अपडेट दे रहा हूँ। थोड़ा सा बहुत ही काम और सेटअप लगाना था, इसके चलते मैं एक्चुअली अपडेट दे नहीं पा रहा था। तो बने रहिए दोस्तों मेरे channel पे। जानकारी अगर अच्छी लगे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।